पाइडर चोर चोरी के लिए निकर पड़ता है रास्ते में जाते हुए तो लोगों को अपने वेब से दिवार पे चिपका रहा था पहले उसने ये दो लोगों को दिवार पे चिपका दिया फिर उसने ये दो लोगों को दिवार पे चिपका दिया अब next आप सोचे और मुझे बताईए ये तीन लोगों में किन दो लोगों को वो दिवाल पे चिपकाएगा सोचे और मुझे आपका अंसर कमेंट करके बताए चलिए इसका अंसर देखते हैं अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो वो सिर्फ ब्लाक पेंट्स वालों को ही दिवाल पे चिपका रहा था इन तीनों में से A और B ने ब्लाक पेंट्स पेने हुए है तो वो इन्हें दिवाल पे चिपकाएगा स्पाइडर उन्हें दिवाल पे चिपका देता है और चोरी करने के लिए आगे बढ़ता है एरिया 78 में अगली चोरी के लिए वो पहुच जाता है वही मेहुल उस एरिया की सबसे उची बिल्डिंग में खड़ा रहके स्पाइडर चोर का इंतिजार कर रहा होता है मेहुल ने स्पाइडर चोर के लिए एक बड़ा सा नेट रेडी करके रखा था स्पाइडर चोर के आते ही उस पे वो बड़ा नेट डाल के उसको पकड़ने का प्लान था लेकिन स्पाइडर चोर मेहुल को देख लेता है और वो मेहुल को फसाने का प्लान बनाता है पाइडर प्लाट में रश्ची डालता है और चोरी करने के लिए उस फ्लाट के अंदर चला जाता है उसे उस फ्लाट में एक बड़ी सी तीजोरी दिखती है लेकिन तीजोरी लॉग्ड है क्या आप इस तीजोरी को देखके उसको खोलने का कोट पता कर सकते हैं? सोचे और मुझे आप का अंसा कमेंट करके बता है क्लू को देखे लिखा है काउन्ट लाइट्स और तीजोरी के आस पास पे रेट, येलो, ग्रीन और ब्लू लाइट्स भी है रेट तोटल चार है, येलो तीन है, ग्रीन दो है और ब्लू चार है तो कोड हो जाएगा 4324, पाइडर चोर ये कोड प्रेस करता है तो तीजोरी खुल जाती है, उसमें बहुत सारा कैश था चोर अपने जोले में पूरा कैश भर लेता है और वाल पे नेक्स चोरी का पेपर अपने वेब से चिपका देता है और वहाँ से निकलने लगता है वही मेहुल स्पाइडर चोर की रसी देख लेता है और उस बिल्डिंग के उपर नेट लेके पहुँच जाता है चोर विंडो से जैसे ही बहार निकलता है मेहुल उसमे नेट डाल देता है चोर उसमें फस जाता है और नीचे गिरता है मेहुल भी तेजी से नीचे पहुच जाता है और चोर के पास जाता है मेहुल के पास आते ही जोर नेट से बहार निकलता है और अपने वेब से मेहुल को वाल पे चिपका देता है और वहाँ से cash लेके निकल जाता है मेहुल वेब को काटना शुरू करता है उसे 5% वेब को काटने के लिए 1 मिनिट लगता है तो अब आप सोचिए और मुझे बताईए पूरा वेब को cut करने के लिए मेहुल को कितना टाइम लगेगा आपका अंसर मुझे कमेंट करके बताए मेहुल को टोटल 20 मिनिट लगेंगे हर 5% के लिए मेहुल को 1 मिनिट लग रहा है तो 100% के लिए 100 by 5 मतलब 20 मिनिट लगेंगे मेहुल समझ जाता है ये स्पाइडर चोर को हराना आसान नहीं रहेगा मेहुल भूल भूलेया साइंटिस के पाथ जाता है अब भूल भूलेया साइंटिस ने उस तक पहुचने के लिए एक भूल भूलेया बना के रखाता है अब आप इस भूल भूलेया को देखिए और मुझे बताए कौन सा रास्ता साइंटिस तक जाता है A, B, C, D, I, E सोचे और मुझे आपका आपसा कमेंट करके बताए और रास्ता भी साइन्टिस तक जाता है मेहुल रास्ता भी लेता है और साइन्टिस तक पोहँच जाता है मेहुल साइन्टिस को स्पाइडर चोर और उसके वेब के बारे में बताता है तो scientist कहता है ये ज़रूर पागल scientist का काम होगा वो चोरिया करने के लिए कोई ना कोई formula बनाते रहता है उसने ये web gun बनाई है जिसकी मदद चेश्प पाइडर चोड बड़ी आसानी से चोरिया कर रहा है हमें किसी तरह उसके web को बनने से रोकना होगा फिर वो लोगों को चिपका नहीं पाएगा फिर scientist मेहुल को एक तीजोरी के सामने लेके जाता है तीजोरी लॉग्ड रहती है क्या आप इक तीजोरी को देखके इसको खोलने का कोड पता कर चकते हैं? तीजोरी को खोलने का कोड है 50 second number-first number और फिर second number से multiply code है जैसे 3-2 1 हो गया और 1 multiply by 3 3 हो जाएगा वैसे ही 3,8 में 8-3 5 हो जाएगा और 5 into 8 40 हो जाएगा तो final code में 5 और 10 है तो 10-5 5 होगा और फिर 5 multiply by 10 50 हो जाएगा scientist 50 प्रेस करता है तो तीजोरी खुल जाती है उसमें बहुत सारे फॉर्मूले रखे होते है साइंटिस उसमें से एक जार बहार निकालता है और कहता है मैं एक गैस गंद बनाने की कोशिश करता हूँ जिसकी मदद से तुम स्पाइडर चोर को रोख सकते हो लेकिन मुझे एक दिन का समय लगेगा मेहुल लैक से निकल जाता है और स्पाइडर चोर के next clue को देखता है जिसमें area 80 में चोरी होने वाली होती है मेहुल चोर को पकड़ने की एक कोशिश और करने के लिए area 80 में पहुँच जाता है रात होते ही चोर area 80 में पहुँच जाता है चोर एक building में रसी डालता है और building के उपर चड़ जाता है फिर वो flat के अंदर घुशता है और वहाँ चोरी करने लगता है मेहुल नीचे से उसे देख लेता है मेहुल रसी के पास नीचे बहुत सारा oil गिरा देता है जिससे चोर उसे फिसल जाए और मेहुल उसे पकड़ ले चोर चोरी करता है और रसी से जैसे ही नीचे उतरता है तेल से वो फिसल जाता है मेहुल तुरंद उसे पकड़ने के लिए उसके पास पहुचता है लेकिन स्पाइडर चोर अपने वेब की मदद से मेहुल को दिवाल पे चिपका देता है और फिर ओईल के उपर बहुत सारा वेब छोड़ता है ओईल पे वेब आने की वज़र से वो बड़ी आसानी से बिना फिसले ओईल के उपर से निकल जाता है मेहुल वापस भूल भूले या साइंटीस के पास निकल जाता है कि आप देखके बता सकते हैं कौन सा रास्ता साइंटीस तक जाता है सोचे और मुझे आप कांसा कमेंट करके बताए रास्ता भी साइंटीस तक जाता है कुछ इस तरह से मेहुल साइंटीस तक पहुच जाता है साइंटीस मेहुल को एक गन देता है और कहता है कि ये गन से वेब को मारना तो वेब गायब हो जाएगा और इसकी मदद से तुम भी वेब बना सकते होगी मेहुल साइंटिस से गन लेता है और चोर की अगले लोकेशन पे पहुच जाता है रात होते ही स्पाइडर चोर चोरी करने वहाँ पहुच जाता है मेहुल को देखके वो मेहुल पे वेब छोड़ता है मेहुल तुरंद गन निकालता है और उसके वेब पे मारता है वेब गायब हो जाता है चोर वापस वेब छोड़ता है लेकिन गंद से वापस वेब गायब हो जाता है मेहुल फिर गंद से वेब छोड़ता है और चोर को वाल पे चिपका देता है और फिर उसे पकर लेता है Detective मेहुल rocks टेटेक्टिव मेहुल के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे चलिए अगली पहली देखते हैं मेहुल एक चोर का पीछा करते हुए एक गुफा के अंदर पहुच जाता है गुफा के अंदर जाते ही गुफा का धर्वासा बंद हो जाता है तबिए उसे अंदर से आवाज आती है अगर गुफा से बाहर आना है तो इन चार बटन्स में से कोई बटन प्रेश करना होगा कौन सी बटन प्रेश करनी है उसके लिए हिंड भी दिया हुआ है सोचो और सही बटन प्रेश करो तो लॉजिकल आर्मी आपको सोचना है कि कोशन माग की जगग क्या आएगा और वही बटन गुपा से बाहर जाने के लिए होगा ये एक अच्छा सवाल है तो समय चाहिए तो वीडियो को पॉस किजिए और मुझे बताइए मेहुल को कौन सा बटन प्रेस करना चाहिए चलिए इसका अंसर देखते है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पैटन अल्टरनेट है पहला एक नॉन लिविंग तिंग है और दूसरा लिविंग तिंग है जैसे पहली चीज में जान नहीं है तो दूसरे में है तो पहले तीसरे और पाच्वे में जान नहीं है तो और चारो बटन्स में सिर्फ कॉइन वाला बटन ही ऐसा है जिसमें जान नहीं है मेहूल कॉइन वाला बटन्स प्रेस करता है तो धर्वासा खोल जाता है